अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन से अपने YouTube channel के लिए एक channel art बनाना चाहते हो या फिर जिसे हम channel banner कहते हैं, अगर ये बनाना चाहते हो तो यार आज की वीडियो को आपको पूरा एंड तक देखना चाहिए। आज की वीडियो आपको थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट दोस्तों इस वीडियो में आपको सब कुछ सिखा रखा हूँ कि आप channel art कैसे बनाओगे, उसके लिए बेस्ट एप्लीकेशन कौन सा है और कैसे आप बनाने के बाद इसको अपने चैनल पर कैसे इसको लगाते हैं, हर एक चीज़ दोस्तों आपको डिटेल में समझाने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको कुछ पॉइंट बता देते हैं जो कि आपको channel banner बनाने में आपकी हेल्प करेगा। अगर आप चाहते हो अपने channel banner पर अपने पिक्चर को लगाना, अगर अपने पिक्चर को सर्कल में लगाना चाहते हो या फिर पीएनजी में लगाना चाहते हो तो दोस्तों आप इसको ऑनलाइन भी बना सकते हो। आप सीधे गूगल पर जाकर वहाँ पर लिखना क्रॉप सर्कल, आपके सामने वेबसाइट आ जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक करके सिंपली आप यहाँ पे अपना पिक्चर को अपलोड करिएगा और आपका पिक्चर यहाँ पे सर्कल में बन जाएगा, ठीक है। अगर आप पीएनजी बनाना चाहते हो तो सिंपली आप गूगल पे रिमूव बीजी लिख दीजिएगा, वहाँ पर अपने पिक्चर को अपलोड करके आपकी पिक्चर यहाँ पे पीएनजी में बन जाएगी, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों अब आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है पिक्सल लैब। अब आगे की वीडियो दोस्तों आपको सब मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाऊंगा। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा और जो लोग यार चैनल पर पहली बार विजिट किए हो यार चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। आइए चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर पिक्सल ऐप ओपन कर चुके हैं। पिक्सल ऐप ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करके इमेज साइज पे क्लिक कर लेना है। फिर यहाँ पे YouTube channel banner को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ जो न्यू टेक्स्ट लिखा है दोस्तों इसको आप डिलीट कर दीजिएगा। सबसे पहला काम दोस्तों आपको करना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, फिर यहाँ पर फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है और आपको ये वाली पिक्चर जो है आपको ये यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, मैं इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पे क्लिक करना रहेगा, ठीक है। आप जैसे यहाँ पे प्लस पे क्लिक करोगे फिर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना आएगा फ्रॉम गैलरी, ठीक। अब गैलरी में दोस्तों ये जो पिक्चर है, आप ये जो पिक्चर है आप इसको भी डाउनलोड कर सकते हो, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप अगर चाहो तो कुछ और भी अपने हिसाब से आप यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। आप इसको इतना सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको ये जो टिक मार्क लगा हुआ है आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और इसको इस पूरे में फिल कर देना है। दोस्तों हम ये जो बना रहे हैं ये पूरा फुल साइज बना रहे हैं, मतलब अगर कोई हमारे चैनल का banner अगर कोई देखेगा लैपटॉप से डेस्कटॉप से तो पूरा फुल उसको दिखेगा। हम इस तरह बना रहे हैं। आ, आपको मैं बता भी दूंगा कि आप मोबाइल के लिए कैसे करोगे, कैसे आप मोबाइल के लिए आप समझ कर बनाओगे, सब कुछ आपको डिटेल में समझाऊंगा, आप ध्यान से देखो, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों फिर आपको प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर लेना है। सेव सेव पर क्लिक करके दोस्तों आप जो भी ये पिक्चर पीछे लगाए हो इसको पूरा कवर कर देना है आपको इस वाले सेप से। और इस शेप को दोस्तों आप एकदम ऐसे कवर करिएगा जैसे ये पूरा जो पीछे का जो कवर है ना, जो आप फोटो इंसर्ट किए हो वो पूरा इसे ढक जाए। अब कवर करने के बाद दोस्तों आपको इसका जो कलर है उसको ब्लैक कर देना है। ये ऐसा दोस्तों मैं क्यों कर रहा हूँ अभी मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आपको ओपेसिटी पे क्लिक कर लेना है और इसका जैसे आप ओपेसिटी कम करोगे और ज़्यादा कर सकते हो तो आप अपने हिसाब से देख लेना कि आप बैकग्राउंड कैसा रखना चाहते हो, थोड़ा सा डार्क रखना चाहते हो, लाइट रखना चाहते हो, अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। मैं थोड़ा डार्क रखना चाहता हूँ इसलिए मैं ब्लैक किया हूँ, ठीक। इतना हो जाने के बाद दोस्तों आपको फिर आप प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको फिर आपको गैलरी से ये वाली जो फोटो है इसको डाउनलोड कर लेना है। इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इसको यहाँ पर रखने के बाद से दोस्तों आप एकदम सही साइज मिला लीजिएगा, आप कहाँ रखना चाहते हो, एकदम सेंटर में इसे हमें रखना है। इतना करने के बाद दोस्तों अब क्या करना है, आप ध्यान से देखिएगा पूरे वीडियो को, मैं आपको पूरा डिटेल में समझाऊंगा। इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा इरेज कलर का, आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, इसको इनेबल करके आपको पूरा टॉलरेंस हाई कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों अब आपको इसके कलर को चेंज करना है, तो कलर का भी एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर कलर पे सेलेक्ट करिएगा, इनेबल कर दीजिएगा, आप जो भी चाहो कलर रख सकते हो। मैं यहाँ पे व्हाइट कलर रखता हूँ, क्यों? क्योंकि दोस्तों मैं इसको पीएनजी बनाना है हमें, इसलिए।
अब हम यहाँ लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और तीनों पिक्चर जो हमने यूज़ किया है इन सबको हम मर्ज कर लेंगे। तो सिंपली हमको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो आप देख सकते हो पिक्चर के सामने जो ऑप्शन बने हुए तीनों पे हम टिक मार्क लगा देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद से ये मार्क हमें दिखे थे, सिंपली आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है। अब ये तीनों पिक्चर मिलकर एक पिक्चर बन गया है, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों अगर आप चाहते हो अपने channel banner पे अपना फोटो लगाना, अगर आपने अपना पीएनजी बना रखा है या फिर ये जो सर्कल वाला है अगर ये सब बना रखा है तो आप इसको इंसर्ट कर सकते हो। आ, मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था कि आप इसको कैसे बनाओगे ऑनलाइन, तो आपको ये सब कुछ बता चुका हूँ। अगर आप चाहते हो इसको यूज़ करना तो आप यूज़ कर लीजिएगा। फिलहाल तो मुझे ये सर्कल यूज़ नहीं करना था। अगर आप चाहते हो पीएनजी यूज़ करना तो सिंपली आप इसको क्रॉप करके अपने हिसाब से सेलेक्ट करके आप इसका भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल तो मुझे दोस्तों ये पीएनजी का भी यूज़ नहीं करना है तो मैं इसे भी रिमूव कर देता हूँ। अब हम दोस्तों क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पे बना रखा है ये जो व्हाइट यहाँ पर आप देख रहे हो, इसको पहले हम पीएनजी में कन्वर्ट करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे एक इरेज कलर का यहाँ पे ऑप्शन है, सिंपली आप इसको सेलेक्ट करना है, इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद दोस्तों आप टॉलरेंस को देख सकते हो, जैसे हम बढ़ा रहे घटा रहे हैं, यहाँ पर देख सकते हो ये पीएनजी बन चुका है, पूरा व्हाइट वाला पोर्शन गायब हो चुका है। तो सिंपली हम इसको बीच में रख के यहाँ पर टिक मार्क लगा देंगे। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, जिस भी फोटो को हम अगर पीछे रखना चाहते हैं उसको हम इंसर्ट करेंगे। तो फिर हम गैलरी में जाएंगे, उस फोटो को सेलेक्ट कर लेंगे जिस फोटो का हम यूज़ करना चाहते हो। तो सिंपली हम इस फोटो को क्रॉप करके इतना लेकर आएँ और इसको सिर्फ हमको उतने ही इसको पोर्शन पे रखना है जितना हमें इसे गायब करना है, ठीक है। तो मतलब हम क्या करेंगे, इस फोटो को पीछे हमको बैक करना है, मतलब पीछे ढकेलना है। तो इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा इधर साइड में लिखा है यहाँ पे टू बैक, तो आप टू बैक पे क्लिक कर दीजिएगा। अब देख सकते हैं कि हमारा जो फोटो है बैक साइड आ चुका है, ठीक है। अब आगे का ये पोर्शन हिल रहा है तो दोस्तों हम इसे लॉक कर देंगे। लॉक करने का सिस्टम क्या है कि आपको सिंपली यहाँ लेयर पे क्लिक करना है और जिस फोटो को अगर आप लॉक करना चाहते हो उस ताले वाले पे क्लिक कर दीजिए। देखिए अभी मेरा फोटो ये लॉक हो चुका है, अभी मेरा banner नहीं हिलेगा। अब मैं बस अपना पीछे वाले फोटो को हिला सकता हूँ और उसे हम मूव करके दोस्तों अपने हिसाब से उसको हम सेट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम इसको पहले अपने हिसाब से इसको सेट कर लेते हैं। आप भी अपना फोटो अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। इतना हो जाने के बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर कुछ स्टिकर है उसको इंसर्ट करते हैं, ठीक है। ये सारे स्टिकर दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सिंपली यहाँ प्लस पे क्लिक करना है, गैलरी में जाना है और जो भी आपको पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट करना है इन सारे पिक्चर को आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैंने मेरे यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पर ये पिक्चर है, आपको सिंपली आप इसको क्लिक करके इसको आप इंसर्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लिया हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप जिस तरह चाहते हो इसको लगाना चाहते हो आप उस तरीके से इसको लगा सकते हो। अब अगर आप देखना चाहते हो कि यार मोबाइल वाले पोर्शन में ये दिखेगा या नहीं दिखेगा, कैसा ना सिर्फ डेस्कटॉप में दिखे मोबाइल वाले में ना दिखे, तो दोस्तों इसको भी मैं आपको बता दूंगा आप कैसे करोगे। सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है, ये लॉक वाले सिस्टम को आपको हटा देना है। आपका banner लॉक से हट चुका है और आप उसको स्लाइड करके आप देख सकते हो। आप दोस्तों आपको मैं पहले यहाँ पर बता दूं कि ये जो लाइन है ना, ये लाइन सिर्फ आपके मोबाइल फ़ोन में शो करेगा। अगर अपने मोबाइल फ़ोन से देखोगे अपना banner तो सिर्फ इतना ही शो करता है। मैं आपको एक बार अच्छे समझा देता हूँ। ये जो भी banner का साइज़ है, ये साइज़ दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन में शो करेगा और ये वाली जो पूरी साइज़ है ये आपको पूरा डेस्कटॉप या फिर पीसी या लैपटॉप में अगर आप देख रहे हो तो इस तरह पूरा शो करता है। तो आप ट्राई करना कि आप पूरे पे बनाओ, क्योंकि अगर आप पूरे पे बनाओगे तो आपका मोबाइल में भी शो करेगा और पूरा आपके लैपटॉप में भी शो करता है, ठीक है। तो उस हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा आप कितना पोर्शन दिखाना चाहते हो अपने मोबाइल वाले में और कितना दिखाना चाहते हो अपने गैलरी वाले में, ठीक है। मेरे पास कुछ और भी पिक्चर है, मैं उसे भी यहाँ पे इंसर्ट कर लेता हूँ। इन सभी का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हो। और इन पिक्चर को दोस्तों आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हो, आप जहाँ चाहो वहाँ पर आप इसको रख सकते हो।
इतना करने के बाद दोस्तों अगर आपको यहाँ पर कुछ लिखना है, अपने चैनल का नाम लिखना है, फिर कुछ भी लिखना है, तो आप यहाँ पर सिंपली एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पर लिख सकते हो। सिंपली आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, इस कलर पे आपको क्लिक करना है और आप व्हाइट कलर चाहो तो व्हाइट कलर हमने यहाँ पर ले लिया है। और दोस्तों आप यहाँ पर इसके फॉन्ट को भी चेंज कर सकते हो। तो हम सिंपली इसको फॉन्ट को यहाँ पर ये वाला फॉन्ट ले लिए हम और यहाँ पर इतना करके इसको यहाँ पर रख दिया, ठीक है। अब दोस्तों आप चाहो तो और भी स्टिकर है आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों मैं आपको एक बात बताऊंगा कि आप पहले इसको लॉक कर देना। तो यहाँ पे लेयर वाले पे क्लिक करके और इन सभी को आप टिक करके और इनको मर्ज कर दीजिए। मर्ज करने से क्या होगा दोस्तों, ये सिर्फ एक पिक्चर बन जाएगा। मतलब अगर आप कुछ और स्टिकर लेकर आओगे तो ये मूव नहीं करेगा, यहाँ से ये सारे फोटो एक हो जाएंगे, ठीक है। तो अब हम चलते हैं कुछ और भी फोटो जो मेरे पास यहाँ पे हम इंसर्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का स्टिकर हमने ले रखा है, आप भी इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। ये सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से इसको यहाँ पे अरेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। तो चलिए दोस्तों हम इसको भी यहाँ पर रख लेते हैं। और इतना हो जाने के बाद दोस्तों अगर आपको अपना चैनल का नाम लिखना है तो सिंपली आप यहाँ पर टेक्स्ट पे क्लिक कर लीजिएगा। टेक्स्ट पे क्लिक करके आप फिर उस तरह जैसे आप यहाँ पर लिखे थे उस तरह आप यहाँ पर अपना नाम लिख लीजिएगा। चलिए हम यहाँ पर सिंपली लिख लेते हैं। लिखने के बाद से फॉन्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, कलर सेलेक्ट कर लिया। इतना हो जाने के बाद दोस्तों अगर आपको सेम इसी फॉन्ट में अगर दोबारा लिखना होगा तो आप दोबारा मत लिखिएगा, सिंपली आप इसको कॉपी कर लिया करिए। कॉपी करने के बाद दोस्तों आप इसी को एडिट कर दिया करिए। जैसे देख सकते हो कि मैं इसे कॉपी कर लिया, कॉपी करने के बाद इसी को एडिट करके और सिंपली यहाँ पर आगे का जो पोर्शन है वो मैंने यहाँ पर लिख दिया। इतना लिखने के बाद दोस्तों आपका सिंपली उसी राइटिंग में ये लिखा जाता है, सारा चीज़ सारा इफेक्ट इसमें वही रहेगा जो आप ऊपर वाले का कॉपी किए थे वही वाला, ठीक है। इतना हो गया दोस्तों आप देख सकते हो एक अच्छा सा लुक आपके चैनल का, आपके channel banner का यहाँ पर दिख रहा है, ठीक। आप इसमें कुछ और भी इंसर्ट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। इस शेप वाले पे क्लिक करिएगा और सिंपली इसका शेप चेंज करके आप यहाँ पे ट्रायंगल वाले पे सेलेक्ट कर लीजिए और इसकी ओपेसिटी को पूरा जीरो कर दीजिएगा और स्ट्रोक वॉल्यूम को बढ़ा दीजिए जितना बढ़ा सकते हो, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों आप जो कभी जो भी कलर चाहते हो उस कलर को सिलेक्ट कर लीजिए। मैंने यहाँ पे व्हाइट कलर सेलेक्ट कर लिया है, आप जिस भी कलर चाहो आप सेलेक्ट कर सकते हो। करने के बाद दोस्तों आप इसको मूव करना चाहते हो, इसके एंगल को रोटेट करना चाहते हो, सब कुछ कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रोटेट, आप यहाँ पे क्लिक करिए, इसके एंगल को अपने हिसाब से आप मूव कर सकते हो। प्लस इसको अगर साइड से मूव करना होगा तो उसके लिए भी यहाँ पे ऑप्शन है जिसका नाम है यहाँ पे पोजीशन। आप अपने हिसाब से आप पोजीशन भी चेंज कर सकते हो, साइड्स कर सकते हो। और इसका अगर आपको दोबारा फिर इसको इंसर्ट करना तो आप इसको कॉपी कर दीजिए। कॉपी करने के बाद से सिंपली आप इसको भी उसी तरह कर सकते हो, मतलब मूव कर सकते हो और इसका एंगल भी दोस्तों आप इसको रोटेट कर सकते हो। तो ये आपको कुछ इस तरह का आपको शो करेगा। और भी बहुत से आपको फीचर मिल जाएंगे इस एप्लीकेशन के अंदर। और अगर आप चाहते हो और भी ढेर सारे स्टिकर मिल जाएंगे आपको, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, आप वहाँ पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो। तो सिंपली दोस्तों अब आपको यहाँ कॉर्नर पे क्लिक करना है, क्लिक करके आपको ट्रांसपेरेंट पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो आपका एक channel banner बन चुका है, ठीक है। अब चलिए हम इसको सेव कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर क्लिक करके सेव एज इमेज पे क्लिक करना है। ये पीएनजी हमारा बन चुका है। अब कस्टम वाले पे सेलेक्ट करके अल्ट्रा वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको सेव टू गैलरी कर देना है। अब अगर आपका banner बन गया है तो आपका चैनल ओपन करना है, पेंसिल वाले पे क्लिक करना है, यहाँ पे फोटो वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे चूज फ्रॉम फोटोज़ पे जाना है और आपने जो भी banner बनाया है उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा, जूम आउट करिएगा, पीछे के साइड ढकेलिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव करने के बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल फोन में देखोगे तो कुछ इस टाइप का आपको शो करेगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। अपलोड हो जाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरह का आपका शो कर रहा है। अपने आपको अपने फ़ोन में देखोगे तो कुछ इस तरह का शो करेगा।
अगर यही चीज़ अपने लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप में देखोगे तो आपको ये पूरा फुल साइज शो करेगा। आप देख सकते हो जो भी साइड साइड से हमने बनाया था ये सारा चीज़ शो कर रहा है। ये हमारे डेस्कटॉप या लैपटॉप या पीसी से कोई देखेगा तो कुछ इस तरह का शो करेगा। और अगर मोबाइल फ़ोन से देखता है तो दोस्तों आपको दिखा चुका हूँ कि कुछ इस टाइप का आपको शो करेगा अपने मोबाइल फ़ोन से। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप ये पूरा वीडियो देखे होंगे तो आप सब कुछ समझ गए होंगे कि कैसे एक channel banner को बनाते हैं और कैसे उसे लगाते हैं। और दोस्तों अगर आप बिल्कुल न्यू यूट्यूबर हो, अभी अभी आपने चैनल स्टार्ट किया है, तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करके आपको ये सारी वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि ये वीडियो जो है वो आपकी बहुत ज़्यादा काम आएगी आपके चैनल को ग्रो करने में, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा, और जो लोग भी चैनल पर नए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक जरूर से कर दीजिएगा।